friends, ये तो आपको पता ही है कि हम अपने घर या office में लाइटिंग के लिए सबसे पहले दीवार पे होल्डर लगाते हैं और उसके बाद हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसके अंदर एलईडी बल्ब लगा देते हैं। लेकिन जो एलईडी बल्ब होता है वो सबसे पहले बल्ब के रूप में आता था, उसके बाद सीएफएल बनी है, उसके बाद ये एलईडी बल्ब बना है। जो लाइटिंग का सिस्टम है वो तो अपग्रेड हो गया है, लेकिन जो होल्डर है वो होल्डर के अंदर सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइन चेंज किया गया है, लेकिन टेक्नोलॉजी अभी तक चेंज नहीं की गई थी। लेकिन जो ये सिस्टम होल्डर वाला है वो बहुत पुराना अभी तक चला आ रहा है। लेकिन आज की इस video में हम एक ऐसी लाइट लेकर आए हैं जिसके लिए आपको होल्डर लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है। आज की इस video में हम जानने वाले हैं कि इस लाइट के क्या-क्या फीचर हैं, क्या-क्या फंक्शंस हैं, कैसे इसको इंस्टॉल किया जाता है, कितने साल की वारंटी मिलती है और कहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। परचेज करने की बात आई तो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इसको Amazon से खरीद सकते हैं। तो friends, ये है Halonix company की साइड से आने वाली वॉल डी लाइट। इसके अंदर आपको दो मॉडल देखने को मिलेंगे, एक स्क्वायर शेप में और एक राउंड शेप में। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोई भी शेप का मॉडल ले सकते हैं। इसकी जो क्वालिटी है, इसकी जो बॉक्स की क्वालिटी है यानी कि पैकिंग जो है वो बहुत ज़्यादा प्रीमियम दी गई है। इसके सबसे पहले हम हाईलाइट फीचर देख लेते हैं कि कौन-कौन से इसके फीचर हैं। उसके बाद हम आपको इसको अनबॉक्स करके यानी कि बाहर निकाल कर और उसके बाद इंस्टॉलेशन करके भी आपको दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है स्लिम डेकोरेटिव लाइट। ये एक डेकोरेटिव लाइट है और 12 वाट की एलईडी इसके अंदर यूज की गई है। और यहाँ पे देखेंगे तो यूनिफिट इसके अंदर टेक्नोलॉजी यूज की गई है। और जो ये लिखा हुआ है, जो ये पहले हम एलईडी लाइट इस तरह के लगाते थे और अब ये लाइट इस तरह की है, तो ये इससे 6 टाइम यानी कि 6 गुना पतली है, यानी कि इसकी जो थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा पतली है। मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो friends, यहाँ पर इस लाइट की सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन दी गई है और स्पेसिफिकेशन से ऊपर मेड इन इंडिया दिया गया है। और यहाँ पे प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन जैसे कि वॉल डी लाइट 12 वाट स्क्वायर शेप में है, ल्यूमेन दिए गए हैं, कितने वोल्टेज पे चलने वाली है, क्या पावर फैक्टर है, कितना करंट है, कितनी क्वांटिटी इसके यानी इस बॉक्स के अंदर कितनी लाइट मिलने वाली है, एमआरपी क्या है, सारी डिटेल इसके ऊपर दी गई है। तो अभी हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो friends, दोनों लाइटों को हमने अनबॉक्स कर लिया है। जो एक लाइट है वो राउंड शेप में है, जो दूसरी लाइट है वो स्क्वायर शेप में है। मुझे पर्सनली इसकी जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी का लगा है। इसके जो फ्रंट का ये पैनल है ये लाइटिंग का पैनल है, यहाँ से लाइट निकलने वाली है। तो दोनों के अंदर सेम है। मैं आपको पीछे की साइड में आपको दिखा देता हूँ। इसका जो बेस दिया गया है, टर्मिनल दिए गए हैं, इस बेस को हम यहाँ से इस तरह से निकाल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो टेक्नोलॉजी यूज की है वो यूनिफिट टेक्नोलॉजी यूज की गई है, जिससे कि हम ये वाला जो बेस है वो हम होल्डर की जगह रिप्लेस करके इसको इस तरह से पुश फिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
अभी हम बात करते हैं इसके बैक साइड की लाइट की, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो Halonix company की ब्रांडिंग की हुई है और सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दी गई है और यहाँ पे लाइट की दो पिन दी गई है जो कि मेल पिन है और यहाँ पर ये फीमेल पिन है। इसको किस तरह से इंस्टॉल करना है वो हम आगे आपको दिखाने वाले हैं, तब तक हम आपको दूसरी वाली लाइट भी दिखा देते हैं। ये आप देख सकते हैं सेम वैसा का वैसा स्ट्रक्चर इस स्केयर वाली मॉडल के अंदर भी दिया गया है। यहाँ पे ब्रांडिंग है, यहाँ पे टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है, यहाँ पे इसकी पिन दी गई है और ये इसका बेस दिया गया है। तो friends जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जो हमारे घर में ऑलरेडी होल्डर वाली लाइटें लगी होती हैं वो ये वाली लाइट है। पहले ये होल्डर लगाया जाता है, फिर उसके बाद ये एलईडी लाइट लगाई जाती है। उसके मुकाबले में जो Halonix की ये स्लिम फिट वाली लाइट है, ये कितनी यानी कि इनसे कितनी पतली है वो आप यहाँ पे अपने आप कंपैरिजन कर सकते हैं। इनकी जो, इसकी जो लंबाई है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं इतनी है, और इसकी जो लंबाई है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये स्लिम लाइट है। अभी हम इसको इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के लिए friends इसी बॉक्स के अंदर इस तरह से दो ब्रास के स्क्रू मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप इनको अच्छे से इंस्टॉल कर पाएंगे। तो friends जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक ये होल्डर लगा हुआ है और एक ये एलईडी लाइट लगी हुई है। इस सिस्टम को हटाकर यहाँ पर हम लगाने वाले हैं Halonix company की ये राउंड शेप की लाइट। लाइट लगाने से पहले friends यहाँ पे सबसे पहले मैं इसको अनइंस्टॉल यानी कि इसको खोलना पड़ेगा। खोलने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ की जो पावर सप्लाई है वो स्विच है वो बंद कर देना है, यानी कि जो पावर सप्लाई है उसको कट कर देना है और उसके बाद ये जो लाइट लगी हुई है इसको इस तरह से हटा लेना है। हटाने के बाद friends यहाँ पे जो ये होल्डर दिया गया है इस होल्डर को भी आपको खोलना पड़ेगा। खोलने के बाद friends इसके जो यहाँ पे दो स्क्रू लगे हुए हैं, इन स्क्रू को भी आपको ये ओपन करने पड़ेंगे। तो friends जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं होल्डर को हमने इस तरह से ओपन कर लिया है, लेकिन इसके बैक साइड में यहाँ पे आप देखेंगे तो जो इलेक्ट्रिक की दो वायर जुड़ी हुई है, इन दोनों वायर को भी हमें ओपन कर लेना है और हमें ये ध्यान रखना है कि ये दोनों तार एक दूसरे के साथ टच न हो, क्योंकि कोई भरोसा नहीं होता बिजली का। तो हम इन दोनों को भी हम अलग-अलग से ओपन कर लेते हैं। तो friends होल्डर को हमने यहाँ से हटा लिया है। अभी हमें यहाँ पे Halonix company की वॉल डी लाइट ये वाली लाइट लगानी है। तो मैंने यहाँ पे आपको दिखाया था इसके बैक साइड में इसका एक बेस दिया गया है। सबसे पहले आपको इसका ये जो बेस है अलग से कर लेना है। अलग करने के बाद इसके पीछे ये दो टर्मिनल दिए गए हैं, इन दोनों टर्मिनल में जो ये इलेक्ट्रिक की वायर है एक एक करके दोनों में अलग-अलग लगा देनी है। तो आप देख सकते हैं बड़े ही आसानी से हमने यहाँ पे इसके कनेक्शन कर लिए है। अभी हमें क्या करना है, इसको इस तरह से पलट देना है। पलटने के बाद यहाँ पे जो हमने स्क्रू ओपन किए थे वो वाले स्क्रू इसके ऊपर यहाँ पे फिट कर देने हैं, या फिर इसके साथ में ही जो दो स्क्रू आए थे उनको भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो friends जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो लाइट का बेस था वो हमने यहाँ पे बड़े ही आराम से फिट कर लिया है।
इसको फिट करने के लिए आपको कोई इलेक्ट्रीशियन की ज़रूरत नहीं है, आप इसको खुद ही फिट कर सकते हैं। अब हम आपको यहाँ पे लाइट फिट करके दिखाते हैं। अगर आपको यहाँ पे राउंड शेप की फिट करनी है तो राउंड शेप की भी फिट कर सकते हैं। अगर आपको स्केयर वाली फिट करनी है तो स्केयर वाली फिट भी कर सकते हैं। पहले हम यहाँ पे आपको राउंड वाली फिट करके दिखाते हैं। ये जो बेस है इसके ऊपर आपको ये वाली लाइट इस तरह से फिट कर देनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लाइट यहाँ पे फिट हो गई है। अब हम आप इसको ऑन करके दिखाते हैं। तो जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लाइट अच्छे से काम कर रही है, ऑन हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको इस लाइट की जगह पे ऐसी स्केयर वाली लाइट लगानी हो तो आप ये लाइट भी यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले ये वाली लाइट हटानी है, यानी कि खींच के निकाल देनी है, और ये वाली जो लाइट है इसका ये जो बेस आता है इसको यहाँ से निकाल देना है। फ्रेंड्स, इनकी लाइट का एक खास बात ये होती है कि इनके पीछे यहाँ पे ओके टेस्टेड लिखा होता है, यानी कि ये जो लाइट है वो टेस्ट की जाती है सारी की सारी। अभी आप यहाँ पे ये वाली लाइट भी आराम से लगा सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लाइट भी यहाँ पे अच्छा लुक दे रही है और बड़े ही आराम से यहाँ पे लगी है। अब आपको ये भी टेस्ट करके दिखाते हैं। तो जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लाइट भी बड़े ही आराम से अच्छे से काम कर रही है और जो इसकी लाइटिंग है वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसकी जो लाइटिंग है वो पूरे रूम के अंदर फैली हुई है। इसके अलावा इस रूम के अंदर कोई भी लाइट नहीं जल रही है। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमने यहाँ पे राउंड शेप वाली लाइट लगा दी है और इसकी लाइट भी बहुत ज़्यादा है अकॉर्डिंग 12 वाट के। 12 वाट के अकॉर्डिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोशनी हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको यहाँ पे पुराने वाली लाइट और इस नई वाली लाइट का कंपैरिजन करके दिखाऊं तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कितनी बड़ी ये लाइट है और कहाँ पे ये स्लिम सी लाइट है। तो इसने एक यहाँ पे जो लुक है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक दे दिया है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि भी आपने वीडियो के अंदर देखा, हमने Halonix company की जो वॉल डी लाइट थी उसके क्या-क्या फीचर हैं, क्या-क्या फंक्शंस हैं, कैसे उसको इंस्टॉल किया जाता है, कैसे पुराने वाली लाइट को रिप्लेस कर सकते हैं, सारी जानकारी हमने इस video में दिखा दी है और दोनों के दोनों मॉडल हमने आपको दिखा दिए हैं। और अगर आपको ये मॉडल खरीदने हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Amazon का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप डायरेक्ट खरीद सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।